Hello and welcome. तो welcome to Beginner to Master Unacademy's YouTube channel. तो यहाँ पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो I hope आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है। तो एक मिनट दीजिए मुझे, मैं अभी ज़रा चेक कर लूँ, दो minute. And so we are live, so we are live. तो आइए, तो जैसा आप जानते हैं, जैसा आपने टाइटल से ही आपने पढ़ लिया होगा, तो उद्देश्य क्या है इस वीडियो का, या पेपर एनालिसिस करना, डिस्कशन करना, पूरा पेपर, एक एक आंसर, एक एक क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। तो आइए एक एक क्वेश्चन देखते हैं, समझते हैं एंड कोशिश करते हैं, करते हैं उसको जानने का। तो आप जैसा जानते हैं, Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर आपको डेली लाइव क्लासेस मिलते हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज मिलते हैं और साथ ही साथ आपको मिलता है इनका Unlimited Access. तो आप अगर देखें तो आप Unacademy प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। मैंने UPSC सिविल सर्विस एग्जाम में पांच बार मेंस दिया है, इंटरव्यू दिया है। इसके सिवा मैंने अब तक थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को पढ़ाया भी है। तो जब भी Unacademy पर आए यहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके सिवा ये टेलीग्राम चैनल है जिससे आप, जिसके थ्रू आप मुझसे जुड़ भी सकते हैं। तो Unacademy में अगर आप देखें तो इंडिया के हंड्रेड प्लस टॉप एजुकेटर्स हैं, इनके द्वारा बनाया गया मोर देन फिफ्टीन थाउजेंड कोर्स है UPSC CSE कैटेगरी में। तो ये सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल हो जाएंगे अगर आप सब्सक्राइब करें तो। एक साल की सब्सक्रिप्शन कॉस्ट प्लस की है फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, दो साल की सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़। और अगर आप कोड के सी वन जीरो यूज़ करें तो आपको मिलता है इंस्टेंट टेन परसेंट ऑफ, यानी कि एक साल की कीमत थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, दो साल की फिफ्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। इसके सिवा आपको मिलेगी मेरी मेंटोरशिप। वहीं अगर आप दो साल की आइकनिक सब्सक्रिप्शन लें तो एक साल की कॉस्ट है फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, दो साल की निन्यानवे हज़ार, के सी वन जीरो कोड यूज़ करके हो जाएगा टेन परसेंट ऑफ, यानी एक साल की कीमत सत्तावन हज़ार छः सौ, दो साल की एटी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड। तो ये दोस्तों आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में एक पर्सनल कोच मिलते हैं, daily mains question answer practice होती है, स्टडी प्लानर होते हैं और साथ साथ पर्सनल फीडबैक मिलता है। तो अगर आप के सी वन जीरो कोड यूज़ करेंगे तो आपको मिलेगी मेरी मेंटोरशिप। तो जब भी Unacademy पर आए use the code K C one zero. इसके सिवा दोस्तों Unacademy में कुछ स्पेशल क्लासेस हैं तो उसको जरूर देखें, complete environment current affairs covered है। तो दोस्तों जिसको हम डिस्कस करने वाले हैं वो है paper one set C. Set C को कंप्लीटली हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जो पहला सवाल था वो था फर्टिगेशन पर। तो एग्रीकल्चर में अगर आप देखें फर्टिगेशन बना है दो टर्म से, फर्टिलाइजर प्लस इरिगेशन, यानी कि पानी के साथ साथ फर्टिलाइजर जब दे दें तो उसको क्या कहते हैं? फर्टिगेशन। तो जाहिर सी बात है ये कैसा होता होगा इरिगेशन सिस्टम, तो ये कुछ ड्रिप इरिगेशन, स्प्रिंकलर इरिगेशन, फवारा वाला इरिगेशन होता है या पाइप से जो इरिगेशन होता है, उसके माध्यम से जो पानी का टैंक है जिससे ये फवारा जुड़ा हुआ है, ये टैंक में ही हम क्या करें, पानी में ही फर्टिलाइजर मिला दें। पानी में ही जब हम फर्टिलाइजर मिला देंगे तो वो फर्टिलाइजर रिच पानी जब पौधे तक जाएगा तो उसे क्या कहेंगे? फर्टिगेशन। तो जाहिर सी बात है जो फर्टिलाइजर के माध्यम से आप फर्टिगेशन कर पाएंगे उसको क्या होना चाहिए, पानी में घुलने लायक तो होना चाहिए ना। वाटर सॉल्युबल नहीं है तो फर्टिगेशन कैसे करोगे? तो सीधी बात है भैया रॉक फॉस्फेट, इसीलिए देखिए तो बाकी सब कुछ दे दिया, लेकिन आप अगर देखें efficient application of rock phosphate and all other phosphatic fertilizer is possible. तो ये जो टर्म गिराया ना आपको रॉक फॉस्फेट, इसीलिए गिराया कि आपके दिमाग की बत्ती जले। रॉक फॉस्फेट सुनते ही आपको याद आना चाहिए ये तो भैया वाटर सॉल्युबल नहीं है, तो स्टेटमेंट टू तो गलत होगा। फर्टिगेशन के लिए रॉक फॉस्फेट का इस्तेमाल तो नहीं कर सकते, तो क्या हो गया, टू गलत, टू गलत, आंसर हो गई सीधी सीधी सी, वन थ्री एंड फोर। तो आंसर क्या हुआ वन का, सी वन थ्री एंड फोर। तो बाकी बातें बिल्कुल सही है। <clears throat> अगर आप फर्टिगेशन करेंगे तो इरिगेशन, तो वाटर, तो एल्कलिनिटी जो पानी है वो एसिडिक है, एल्कलाइन है, उसको आप कंट्रोल कर सकते हो, है ना, एक पानी मेन टैंक के थ्रू होता हुआ जा रहा है। दूसरा तो आपको बता ही दिया ये गलत है। तीसरा अगर आप देखें तो न्यूट्रिएंट्स जो प्लांट्स को मिल रहे हैं वो इंक्रीज हो जाएंगे क्योंकि फर्टिलाइजर है पानी में घुला हुआ। Statement four, leaching of chemical nutrients क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लीचिंग क्या होता है, ये जो सॉइल है जब पानी इसमें इस तरीके से घुसता है तो मिनरल्स डिसॉल्व करता हुआ, घुलाता हुआ नीचे के लेयर में चला जाता है। लेकिन जब आप ड्रिप इरिगेशन, स्प्रिंकलर इरिगेशन इस प्रकार से कंट्रोल्ड वाटर देते हो तो पानी ज्यादा मिनरल्स को घुलाता नहीं है, ज्यादा मिलता नहीं है, तो धीरे धीरे पानी भी कम नीचे जाएगी। जब पानी कम नीचे बह के जाएगी तो क्या होगा कम, तो जाहिर सी बात है लीचिंग भी कम होगी। तो ये स्टेटमेंट तो सही है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तो good evening Asha ji, good good evening Sonali, good evening Yunus. तो देखिए ये सवाल जो था कि इनमें से कौन सा मेजर मिनरल है, तो ये मतलब थोड़ा सवाल अलग था, तो आंसर डी है। तो ये अगर आप देखें तो पूरा लिस्ट है मेजर मिनरल माइनर मिनरल का, तो इसको थोड़ा मैं कह सकता हूं करना उतना आसान नहीं था, आपको याद हो कौन सा है कौन सा नहीं है, बस इतना कह सकते थे क्रोमाइट तो भैया मेजर मिनरल होगा, तो इन दोनों को आप सॉर्ट कर सकते थे। उसके बाद किस्मत का खेल था, बेंटोनाइट क्या होगा नहीं होगा, आपने सुना है या नहीं सुना है, तो बेंटोनाइट क्या है, माइनर मिनरल है। तो आंसर इसमें क्या है, टू थ्री एंड फोर। बाकी क्रोमाइट, काइनाइट, सिलिमनाइट क्या है, मेजर मिनरल्स हैं। तो ये लिस्ट है मिनरल्स की अलग अलग, जो कैसे कैटेगराइज किया गया है इनको, तो एक बार देख लीजिएगा। बाकी ये क्वेश्चन थोड़ा टेढ़ा था, इसमें कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, ज्योग्राफी से आया था, with reference to ocean mean temperature which of the following statements is और आर करेक्ट। तो देखा जाए तो ज्योग्राफी भी कहना बहुत अप्रोप्रिएट नहीं होगा, ये क्वेश्चन देखा जाए तो करंट से उठाया गया है। मॉनसून प्रिडिक्शन के टाइम अखबारों में अक्सर आप ये टर्म गुजरता है आपके सामने से, ocean mean temperature, surface mean temperature, तो उसी पर सवाल है। तो पहली स्टेटमेंट कहती है ओशन मीन टेम्परेचर। तो सबसे पहले देखिए जो ओशन है, दो तरीके से आप इसका टेम्परेचर नाप सकते हो। एक टेम्परेचर होता है ये पानी जो सतह पर है, सतह पर है, है ना, सरफेस पर जो ओशन का पानी है उसकी कितनी टेम्परेचर है। अगर मैं अलग कलर से दिखाऊं तो कुछ ये वाला पानी जो ऊपर के सतह पर है, इसका अगर मैं टेम्परेचर नापूं तो मैं क्या कहूंगा इसको, सरफेस मीन टेम्परेचर। अगर मुझे नापना है ओशन मीन टेम्परेचर तो मैं नापूंगा, पहला बात सही है, 26 डिग्री आइसोथर्म तक, वहां तक पानी जहां तक टेम्परेचर कितना है, 26 डिग्रीज है, है ना, पानी का टेम्परेचर कितना है, 26 डिग्री है, बात बिल्कुल सही है। लेकिन ये देखिए, ये कह रहे हैं इसकी डेप्थ कुछ एक सौ उनतीस मीटर तक रहेगी। तो बेसिक अगर आपको ओशनोग्राफी का नॉलेज होता तो आप कुछ कर सकते थे कि यार 26 डिग्री टेम्परेचर एक सौ उनतीस मीटर तक होना कहां पर, साउथ वेस्टर्न इंडियन ओशन में थोड़ा मुश्किल है जनवरी मार्च में, तो ये टेम्परेचर हो सकता है। तो रियलिटी में ये 129 मीटर नहीं 59 मीटर के डेप्थ तक पानी का टेम्परेचर कितना होता है, 26 डिग्री। तो इस वजह से ये स्टेटमेंट गलत है। स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट टू कहती है ओशन मीन टेम्परेचर की जो जनवरी से मार्च में आप टेम्परेचर की वैल्यू कलेक्ट करो तो वो मॉनसून का प्रेडिक्शन में बहुत फायदेमंद है। तो ये बात बिल्कुल सही है। अगर आप ओशन मीन टेम्परेचर के माध्यम से In comparison to surface mean temperature. अगर आप नया तरीका है ओशन मीन टेम्परेचर से मानसून प्रेडिक्ट करना, अगर आप ओशन मीन टेम्परेचर को इस्तेमाल करके यहां से डेटा निकालो, ये डेटा को स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करो और फिर मानसून प्रेडिक्ट करो, तो ये वाला जो मानसून प्रेडिक्ट होता है, ये मानसून प्रेडिक्शन बहुत ज्यादा अप्रोप्रिएट होता है। तो ये बात सही है, ये एक्यूरेट ज्यादा होती है। तो स्टेटमेंट टू ओनली सही है। तो ये क्वेश्चन क्या था? अगेन टफ था, ये क्वेश्चन टफ था, ये जानना लोगों के बस की बात नहीं है। तो ये क्वेश्चन या तो आपको आता है, आना मुश्किल था। टफ लगा पेपर शिवानी? यस, पेपर सिंपल तो नहीं था, पेपर नॉर्मल से मैं टफ ही कहूंगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन कुछ क्वेश्चन आप देखें तो सिंपल भी थे। तो वो जो सिंपल क्वेश्चन थे ना, वो सिंपल क्वेश्चन आप अगर देखें तो वो कट ऑफ को कुछ ठीक ठाक कर सकते हैं, इन द सेंस जो पहले था उसी से कुछ ज्यादा कम नहीं होगा, थोड़ा ही कम होगा पिछले साल के कट ऑफ से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। बाकी मैंने यहीं पर इसी की व्याख्या की है जो आपको समझाया मैंने अभी। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तो ये सवाल पूछ रहे हैं केमिकल फर्टिलाइजर्स इन इंडिया के बारे में, आपको कुछ स्टेटमेंट दिए हैं। तो सबसे पहला स्टेटमेंट कहता है जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं उनके जो दाम होते हैं वो मार्केट ड्रिवन होते हैं। तो आप अगर देखें यूरिया फर्टिलाइजर, इसका जो दाम होता है वो मार्केट ड्रिवन नहीं होता, वो गवर्नमेंट तय करती है। तो गवर्नमेंट रेगुलेटेड प्राइस होता है यूरिया का। Market driven fertilizers nutrient based subsidy के अंदर आते हैं, तो वो अलग ग्रुप है। लेकिन यूरिया का दाम आप देखिए कैसा होता है, मार्केट ड्रिवन नहीं है, गवर्नमेंट तय करती है। तो स्टेटमेंट वन क्या है, बिल्कुल गलत है। बाकी अगर आप देखें तो again ammonia which is an input of urea is produced from natural gas, सही बात है, नेचुरल गैस यानी मीथेन, उससे आप देखो तो बनता है अमोनिया, उससे बनता है यूरिया। तो ये जो भी अखबार पढ़ते हैं उनको ये आंसर आता होगा। तो टू सही है। ये वाला स्टेटमेंट अगेन थोड़ा मुश्किल था, ये वाला स्टेटमेंट थोड़ा मुश्किल था। वन गलत है, टू सही है, ये तो सब जानते थे। तो आप अगेन दो ऑप्शन तो इजीली काट छाट सकते थे। बट सवाल उठता है क्या आपको ये मालूम है? तो ये अगर आप देखें तो जो फॉस सल्फर अगर आप देखें तो फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर बनाने में एज अ रॉ मटेरियल इस्तेमाल होता है। और ये अगर आप देखें तो ऑयल रिफाइनरीज का बाई प्रोडक्ट है।
तो ये अगर आप देखें तो स्टेटमेंट सही है। तो होता क्या है, जो ऑयल होती है, जो ऑयल होती है, क्रूड ऑयल होती है, उसको आप क्या करते हो, रिफाइन करते हो। क्रूड ऑयल में आप देखोगे तो सल्फर बहुत ज्यादा होता है, तो ये सल्फर को बाहर करके एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं और वो सल्फर को निकाल के हम फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर या कुछ भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो सल्फर जो दुनिया में बनता है वो मेजरली कहां से आता है, तो ऑयल रिफाइनरी से आता है। ये बात बिल्कुल सही है। तो ऑयल रिफाइनरी जब रिफाइन करती है तो सल्फर एक्सट्रैक्ट करके अलग कर देती है, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या है, B, two and three only. Sir अभी हिस्ट्री का क्वेश्चन देख रहा था, टफ था, वैसे तो मैं फ्रेशर हूं पर कुछ क्वेश्चन बनाइए, कुछ कुछ क्वेश्चन बने। अच्छा अच्छा, सही बात है, क्वेश्चन टफ था, कोई डाउट नहीं है, बट आप देखेंगे कुछ क्वेश्चन सिंपल भी था। तो कट ऑफ हमेशा वो सिंपल क्वेश्चन तय करेंगे। कोई बात नहीं आशा जी, याद रखिएगा कट ऑफ हमेशा सिंपल पेपर तय, कट ऑफ सिंपल क्वेश्चन तय करते हैं, टफ क्वेश्चन नहीं। तो सिंपल क्वेश्चन देखिए कैसे अभी आते जाएंगे। तो ये देखिए इंडिया के डेजर्ट नेशनल पार्क की बात हो रही है, इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। नंबर वन, ये दो डिस्ट्रिक्ट में स्प्रेड किया हुआ है, जैसलमेर और बाड़मेर, ये बिल्कुल सही है। देखिए ये स्टेटमेंट चीख चीख के कह रहा है ये गलत है, क्या आप लोग देख पा रहे हैं? There is no human habitation inside the park. ऐसा हो सकता है क्या इंडिया में कोई जगह छूटी है? इतना बड़ा सा दो डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ नेशनल पार्क है, वहां पर एक व्यक्ति भी ना रहे, नो ह्यूमन हैबिटेशन। तो ये तो चीख चीख के कह रहा है मैं गलत हूं, मैं गलत हूं। तो स्टेटमेंट टू क्या है, गलत है। बाकी आपको मालूम होना चाहिए तो दो डिस्ट्रिक्ट जैसलमेर और बाड़मेर, और ये नेचुरल हैबिटेट है किसका, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का। ये स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो वन एंड थ्री सही आंसर हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, मान गए यूपीएससी को इस बार, कोई बात नहीं है। देखिए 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 कट ऑफ में बहुत कमी नहीं आएगी क्योंकि सिंपल क्वेश्चन भी तो थे। एक कोई सिंपल क्वेश्चन आपने देखा क्वेश्चन नंबर फाइव, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स अब देखें अगर आप क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो इसमें अगर आप देखें तो सियाचिन ग्लेशियर, सियाचिन ग्लेशियर, तो ये तो कई बार हमने किया है ये वाला सवाल। तो क्या Siachen glacier east of Aksai Chin है? नहीं, कहां है? वेस्ट ऑफ अक्साई चिन। क्या ये ईस्ट ऑफ ले है? नहीं, ये क्या है? नॉर्थ ऑफ ले है ना, नॉर्थ ऑफ ले। क्या ये नॉर्थ ऑफ गिलगित है? नहीं, ये क्या है? ईस्ट ऑफ गिलगित। तो क्या ये नॉर्थ ऑफ नुब्रा वैली है? बिल्कुल सही। सियाचिन ग्लेशियर से ये जो नदी निकल रही है इसी का नाम है, सियाचिन ग्लेशियर से जो पिघल के ये नदी निकली इसी का नाम है नुब्रा नदी, और यहीं पर है नुब्रा वैली। तो Siachen glacier is north of Nubra valley, ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो गया?
सिक्स का डी हो गया। तो इस बार तो बहुत इंपॉर्टेंट था, आप लोगों को कराया भी था यही सवाल, कई बार कराया गया है ये लोकेशन पे, पैंगोंग सो से लेके हमने सो मोरीरी तक सब कुछ देखा था यहाँ पे। तो ये आंसर क्या हो गया, सिक्स का डी हो गया। ये भी सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। ये क्वेश्चन अगर आप देखें तो ये अगेन टफ था, ये टफ था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन अगर आप देखें तो इसमें पूछ रहे हैं लोकेशन दिया है और कौन सा स्टेट है आपको ये आइडेंटिफाई करना है। तो भिलसा अगर आप देखें तो एमपी में है, क्या ये मालूम होना चाहिए था? नहीं, मुश्किल है ये जानना, आसान नहीं है। द्वार समुद्र महाराष्ट्र में है, नहीं ये कहां है, कर्नाटका में है। गिरिनगर गुजरात में है, ये स्टेटमेंट क्या है, सही है, गिरिनगर इज इन गुजरात। स्थानेश्वर, स्थानेश्वर ये अगर आप देखें तो क्या ये उत्तर प्रदेश में है? नहीं भाई, ये हरियाणा में है। कुरुक्षेत्र में, जिसको हम थानेसर कहते थे, एक टाइम में क्या हुआ करता था, बहुत बड़ा मंदिर का लोकेशन हुआ करता था जो बाद में टूट गया, तो वो थानेसर है। तो वो अगर आप जानते हैं तो आप कर सकते थे कि भाई थानेसर उत्तर प्रदेश नहीं हरियाणा में है, तो उससे आप दो ऑप्शन में आ सकते थे, उसके बाद आप कर सकते थे। लेकिन ये क्वेश्चन क्या था, इजी तो नहीं था, इजी तो नहीं था, थोड़ा टफ था ये। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तो ये अगर आप देखें तो ये स्टेटमेंट कहती है कि अगर हम इंडिया की डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी ने क्या किया है, फोर का तुक्का लगता है इसमें बस, थानेश्वर उत्तर प्रदेश में नहीं है, तो वो अगर आप देखो तो हरियाणा में। थानेसर बहुत फेमस है, एक्चुअली ये न्यूज में था तो इस वजह से पूछ भी दिया है। Thank you so much Suraj, thank you so much, thank you so much. चलिए नेक्स्ट सवाल देखिए, नेक्स्ट सवाल देखिए। तो देखिए सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी ने क्या किया है, वो जितने भी ब्लॉक्स हैं कंट्री में उसको उन्होंने डिवाइड किया है ग्राउंड वाटर के अवेलेबिलिटी एंड यूजेज के अनुसार। अवेलेबिलिटी मतलब क्या हुआ कि साल भर में कितनी बारिश हुई, कितनी बारिश हुई और ये ग्राउंड वाटर क्या हुआ, रिचार्ज हुआ। यानी कि अगर 100 यूनिट बारिश हुई, मान लीजिए 100 सेंटीमीटर ग्राउंड वाटर रिचार्ज होता है और मैं पंप लगा के, पंप लगा के 80 सेंटीमीटर हर साल खींच लेता हूं, तो नेट 20 सेंटीमीटर क्या होता है, ऐड होता है। तो ये क्या हुआ कि यहां पर जितना ग्राउंड वाटर है कम नहीं हो रहा है अपने लेवल से, थोड़ा थोड़ा इंक्रीज कर रहा है। तो वैसे ही ओवर एक्सप्लॉइटेड वो इलाके कहलाएंगे जहां अगर 100 सेंटीमीटर बारिश होती है और ग्राउंड वाटर अगर 100 यूनिट से इंक्रीज करता साल भर में, लेकिन अगर मैं पंप से 105 यूनिट खींच लूं तो नेट क्या हुआ, नुकसान हुआ। तो वैसे इलाके क्या कहलाएंगे, ओवर एक्सप्लॉइटेड। दूसरा होता है क्रिटिकल, वो इलाके जहां पर 90 टू 95%, 90 से 95% आप पानी अगर देखो तो क्या हो जा रहा है, यूटिलाइज हो जा रहा है। तो अगर आप CGWA का रिपोर्ट देखो तो क्या 36% ऑफ इंडिया के डिस्ट्रिक्ट इस क्लासिफिकेशन में नहीं, कितने हैं, सिर्फ और सिर्फ 19% ऑफ ब्लॉक्स हैं। क्या ये जानने की आवश्यकता थी? नहीं साहब, ये नहीं भी जानते तो कोई दिक्कत नहीं होती। क्यों? स्टेटमेंट 2 देखिए, तो ये पर्पस था पहला स्टेटमेंट ऐसा देने का, आप लोगों को डराने का। यूपीएससी चाहती थी आपको डराएं और आप भाग जाएं और अब बाकी के स्टेटमेंट्स पढ़े ही नहीं, तो ये ट्रैप था इसमें। तो देखिए, तो दूसरा स्टेटमेंट कहती है CGWA, Central Ground Water Authority, was formed under the Environment Protection Act. तो याद कीजिए जो हम लेजिस्लेशंस किए थे तो हमने कवर किया है कौन-कौन से स्टैट्यूटरी बॉडीज, एनवायरमेंट एक्ट के अंदर कौन-कौन से स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं, तो उसमें CGWA भी था। तो बात क्या है, बिल्कुल सही है, तो स्टेटमेंट 2 सही है। जैसे ही 2 सही हो गया, जैसे ही 2 सही हो गया, आपके पास बस दो ऑप्शन बचे। तो यूपीएससी ने जानबूझ के दिया था, पर्पस क्या था, आपको डराने का। स्टेटमेंट 1 फैक्चुअल ऐसा दे दिया कि आप देख के भाग गए, है ना। चलिए स्टेटमेंट 3 देखिए। स्टेटमेंट 3 कहती है India has the largest area underground water irrigation in the world. तो आप दुनिया में देखें जो सबसे ज्यादा इरिगेटेड लैंड है वो है चाइना का, फिर है इंडिया का, वो है चाइना का, फिर इंडिया का। अक्सर एक रिपोर्ट आया करता है जो ग्राउंड वाटर यूजेज है 95% करीब कहां यूज होता है, एग्रीकल्चर में। उसमें भी आप अगर देखें, उसमें भी आप अगर देखें तो ground water usage of India is greater than second और थर्ड हाईएस्ट ग्राउंड वाटर यूजेज कौन करते हैं, यूएसए और चाइना। इंडिया का ground water usage US plus China से भी ज्यादा है। तो ये स्टेटमेंट अगर आपको मालूम होता, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हैं, वाटर से रिलेटेड आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं, तो ये स्टेटमेंट क्या था, हलवा था, इजीली कर सकते थे। तो आंसर क्या हो गया, 2 एंड 3, 2 एंड 3। तो 1 क्या हो गया इस केस में, सीधा सीधा एलिमिनेट करके आप गलत कर सकते थे। तो ये क्वेश्चन दिखता गलत, दिखता टफ था, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो बहुत डिफिकल्ट नहीं था, रिलेटिवली सिंपल क्वेश्चन था। बस आपको वो जिजीविषा चाहिए थी कि अंत तक पढ़ने की, है ना।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, बहुत सिंपल सवाल है ज्योग्राफी का। जेट स्ट्रीम्स सिर्फ और सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होते हैं, बिल्कुल नहीं, कितनी बार पढ़ा है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सदर्न हेमिस्फीयर दोनों। ओके, तो जैसा मैं देख सकता हूँ डिस्कनेक्ट हो गया था, कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं, मजबूरी। चलिए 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 देखते हैं, एक मिनट दीजिए, एक मिनट दीजिएगा मुझे, एक मिनट दीजिएगा मुझे। तो आपके कुछ कमेंट्स आए होंगे तो मैं मिस कर जाऊंगा। तो यस नाउ ओके, चलिए बहुत बढ़िया। Stuck stuck stuck, okay okay okay, ठीक है ठीक है ठीक है, दिक्कत नहीं होगी अब। चलिए तो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। तो जैसा हमने देखा था ट्रॉपिकल साइक्लोन अगर आप देखें तो ट्रॉपिकल साइक्लोन में ही आई बनता है, और ये जो आई होती है इसमें अगर आप देखें, इसमें अगर आप देखें तो क्या होता है, ये वो रीजन होती है जहां से आप अगर देखें तो हवा क्या करती है, लीक करके नीचे गिर रही होती है। तो इस वजह से ये रीजन जो होता है कैसा होता है, काम होता है और थोड़ा सा वार्म होता है। क्यों? हवा क्या हो रही है, सिंक कर रही है, तो ये डायबिटिकली वार्म हो रही है। तो जाहिर सी बात है स्टेटमेंट थ्री क्या है, ये भी गलत है। तो आंसर क्या हो गया, सी टू ओनली। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई डाउट नहीं है। फिर अगर आप देखें अगला सवाल पूछ रहे हैं, जो टाइगर रिजर्व्स हैं उनमें से सबसे लार्जेस्ट क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट किसका है, तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम है। आप लोगों को स्टैटिक पढ़ाते टाइम भी कभी बात फिलहाल में बताया था। तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम, तो दैट इज आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों जगह पे है, वहां पे है ये। तो Nagarjuna Sagar Srisailam. Once again number three, once again number three. अच्छा नंबर थ्री, अरे क्यों भाई, लॉजिकल है, आप लोगों को पढ़ाया था ये, तो इसमें तो गलती नहीं होनी चाहिए। तो टेन डिग्री सेल्सियस ठंडा थोड़े ही होगा, वो तो डायबिटिकली वार्म हो रहा है। चलिए नेक्स्ट देखिए, ये सवाल पे काफी चर्चा हुई, तो ये आपको पढ़ाया तो था, तो इसमें अगर आप देखें, अगर कोई particular plant species schedule six of wild life protection act 1972 में आ जाए तो उसका इंप्लीकेशन क्या होगा। तो जब पढ़ाया गया था तो आपको एक चीज कही गई थी कि उसको उसको आप बिल मतलब आप लोगों को सिंपली शब्दों में समझाया गया था कि ये प्लांट जो होता है अंडर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस इसको कल्टीवेट नहीं किया जाया जा सकता। तो ये एक लिस्ट में कुछ प्लांट स्पीशीज हैं जिसको आप डाल दोगे तो उसको कल्टीवेट नहीं करोगे। लेकिन अगर आप टेक्निकली जाएं, लॉ में जाएं, तो ये देखिए लॉ क्या कहती है।
है ना। लॉ जो कहती है, सबसे पहले तो देखिए स्पेसिफाइड प्लांट क्या है, ये वो प्लांट है जो शेड्यूल 6 ऑफ डब्ल्यूपीए में जिसका नाम है वो क्या कहलाएगी, स्पेसिफाइड प्लांट। फिर देखिए क्या है सेक्शन 17C ऑफ WPA। Section 17C of WPA है इन स्पीशीज का कल्टीवेशन, यानी स्पेसिफाइड प्लांट्स यानी शेड्यूल 6 में जो प्लांट्स हैं वो, उनका cultivation without licence is prohibited, यानी विथ लाइसेंस लगा सकते हैं। तो such a plant can not be cultivated under any circumstances. तो ये क्या है, ये तो गलत है, लेकिन क्या चाहिए आपको, licence is required to cultivate that plant. तो ये क्या हुआ, this is true, this is true. तो आंसर क्या है इसका, ए है, ए है। I guess काफी लोगों ने बी किया, तो ये आपको डेप्थ से पूछा गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से, तो सिंपल क्वेश्चन नहीं था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 12। तो गुप्त डायनास्टी की अगर आप एंशिएंट इंडिया में देखें तो ये टाउन्स का रेफरेंस है, घंटासल, कदुरा, चौल, तो ये सब क्या थे? तो आप अगर देखें chief ports of ancient India were on the west coast like Patal on the Indus delta, Bhrigukachchh, Bharuch जिसको आज के टाइम में कहते हैं, Chaul, Kalyan, Cambay and Sopara. On the coast of Sindh Debal हुआ करता था। Chief ports on the east coast were Ghantasala, Kadura. तो ये सारी चीजें क्या हैं, ये सब पोर्ट्स हैं। आना चाहिए था, टफ क्वेश्चन था, टफ क्वेश्चन था, मैं तो छोड़ देता, सच कह रहा हूं, मुझे नहीं मालूम था, बाद में पता चला तो मैं तो छोड़ देता। अब इतने अंदर घुस घुस के तो याद नहीं रहता है ना। लोथल वगैरह कुछ पूछते तो बता देते हाँ भाई पोर्ट है, लेकिन ये तो जानना थोड़ा कठिन है। तो देखिए याद रखिएगा, आपके पास 100 सवाल हैं, आपको इफेक्टिवली 50 करीब सही करने हैं इफेक्टिवली। तो उसमें आप कह सकते हैं कि आप 60 से 65 भी अगर इस प्रकार के पेपर में सही करें तो भी आपके पास 35 से 40 क्वेश्चन का मार्जिन है, है ना। आपके पास 35 से 40 क्वेश्चन का मार्जिन होता है। तो कुछ उसी अप्रोच से आप कुछ क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। तो जो टफ लग रहा था इसमें उसको आप छोड़ सकते हो, तो भी आप 100 नंबर करीब ला सकते थे एंड कट ऑफ क्लियर कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं।
जीरो टिलेज इन एग्रीकल्चर के क्या-क्या फायदे हैं? तो देखिए ये क्वेश्चन ना जीरो टिलेज पहले भी UPSC पूछ चुकी है, तो इसलिए ये वाला एस्पेक्ट मालूम होना चाहिए था। तो जीरो टिलेज, टिलेज यानी जो हम खेत से जो लेके जो कोड़ते हैं ना, अगर कोड़ने का काम ना करें तो उसको कहते हैं टिलेज। जीरो टिलेज क्या होता है? जिसमें खेत को कोड़ने का काम नहीं किया जाता, जो हल लेके चलते हैं ना वो काम ना नहीं होता। तो अगर वैसे एग्रीकल्चर को क्या कहेंगे? जीरो टिलेज। तो sowing of wheat is possible without burning the residue of the previous crop. तो हाँ, मतलब क्या हुआ, प्रीवियस क्रॉप जो लगा है उसी के ऊपर वीट ग्रो कर दो, तो जीरो टिलेज में ये पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि जीरो टिलेज, जब टिलेज होती है तो क्या होता है, जो पुराना क्रॉप होता है ना उसको जब हल ऐसे चलती है तो उखाड़ के मिट्टी, ploughing ploughing ploughing, yes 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 Suraj Kumar, tillage यानी प्लोइंग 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 प्लोइंग। तो ये जो प्लोइंग होती है वो क्या हो जाता है, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो पिछला क्रॉप क्या होता है, उखाड़ के निकाल देते हैं जब जब टिलेज होती है। लेकिन जीरो टिलेज में क्या होगा, पिछला क्रॉप एज इट इज रहेगा, निकालने की जरूरत नहीं है। तो sowing of wheat is possible without burning the residue of the previous crop. जो प्रीवियस क्रॉप है उसी का ऑर्गेनिक मैटर धीरे धीरे सड़ के नए क्रॉप को फर्टिलाइजर की तरह बेसिकली न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करेगा। Number two, without the need for nursery of rice, rice saplings, direct planting of paddy seeds in the wet soil is possible. क्या मतलब हुआ? तो होता क्या है ना, अगर ये इस प्रकार से हमारा खेत है तो हम क्या करते हैं, पहले अगर आपने चावल की बुआई देखी है तो पहले चावल को बो के एक छोटे से एरिया में थोड़ा बड़ा होने देते हैं, उसके बाद इसको ग्रो किया जाता है, उसके बाद इसको ग्रो किया जाता है कुछ इस प्रकार से, यहाँ पे लाइन से लगा दिया। तो ये कह रहे हैं जीरो टिलेज में आपको ये नर्सरी में राइस सैपलिंग्स को रखने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्टली पैडी सीड्स को खेत में गिरा दीजिए वेट सॉइल में, तो ये पॉसिबल है। तो हाँ, जीरो टिलेज के ये फायदे होते हैं। फिर अगर आप देखें तो ये आपको अगर नहीं भी मालूम है, वन मालूम है, three carbon sequestration in the soil is possible, तो बिल्कुल सही है। जो भी पिछला प्लांट मैटर था, जो भी प्लांट मैटर था वो किसका बना है, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन का। जब मरेगा तो क्या होगा, वो कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन सॉइल में जाएगी, तो सॉइल धीरे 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 किसमें रिच होता जाएगा, कार्बन में रिच होता जाएगा। तो स्टेटमेंट टू नहीं भी मालूम है तो वन एंड थ्री से आप कर सकते थे, तो आंसर पे आप पहुंच जाते, डी वन टू एंड थ्री। तो देखिए इस प्रकार का आपको काम करना होगा प्रीलिम्स में, कितना भी पढ़ लीजिए कुछ सवाल तो ऐसे आएंगे ही आएंगे जो आपने कभी नहीं पढ़ा, लेकिन वहां पर स्ट्रीट स्मार्ट होना है।
बाकी देख लीजिएगा, बेनिफिट्स मैंने दे दिए हैं, तो आपको जब पीडीएफ मिल जाएगा तो आप लोग देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इंडिया की नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स पर एक सवाल है। तो which of the following can be used as raw materials for the production of biofuel. तो बहुत सारे चीज दिए हुए हैं, तो ये देखिए पॉलिसी क्या कहती है। तो policy expands the scope of raw material for ethanol production by allowing sugar cane juice, sugar cane containing materials like sugar beet, sweet sorghum, starch containing materials like corn, cassava, damaged wheat, broken rice, सड़ा हुआ आलू, rotten potatoes which are unfit for human consumption. तो उन सब के इस्तेमाल करके आप बना सकते हो, बायोफ्यूल बना सकते हो। तो जाहिर सी बात है ग्राउंडनट सीड नहीं है, हॉर्स ग्राम नहीं है, बाकी थ्री फोर हटा के बाकी चीजें हैं। क्या इतने डिटेल में याद होना चाहिए था? थोड़ा कठिन है, थोड़ा कठिन जरूर है। देखिए कसावा सबको याद था, शुगर बीट भी, रोटन पोटैटोज भी सबको याद था, डैमेज वीट ग्रेन्स भी याद था, लेकिन ये नहीं है, ये याद रखना थोड़ा मुश्किल था। अगर ये वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स नहीं देता ऑप्शन तो ये क्वेश्चन मैं कहता सिंपल था, लेकिन उसके बिना ये क्वेश्चन बहुत सिंपल नहीं था। दो ऑप्शन में आपको डिफिकल्टी रह जाती, रह जाती, दो ऑप्शन में आपको डिफिकल्टी रहती, रहती, रहती। शुगर बीट भी एक क्रॉप है, देख लीजिएगा, देख लीजिएगा, तो वो भी अलाउड है, वो भी अलाउड है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन से आप क्या समझते हैं? तो सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन कुछ नहीं है भैया, जो CO2 एमिट किया यहां से आपने, जो CO2 एमिट किया, ये CO2 की क्या लॉन्ग टर्म डैमेज हुई इस CO2 के एमिशन से, लॉन्ग ड्यूरेशन में क्या डैमेज हुई इस CO2 के एमिशन से, क्या हुआ? ग्लोबल वार्मिंग हुआ क्योंकि ग्रीन हाउस गैस है। इस CO2 के एमिशन से ओशन एसिडिफिकेशन हुई, इस CO2 के एमिशन से आप देखोगे तो सी लेवल राइज हुआ। तो ये सारे जो डैमेज हैं ये सब क्या है? लॉन्ग टर्म डैमेज का अगर मैं इकोनॉमिक वैल्यू निकालूं तो वो क्या कहलाएगा? फाइनेंशियल वैल्यू निकालूं, मॉनेटरी वैल्यू निकालूं तो वो क्या कहलाएगा? Social cost of carbon, social cost of carbon. तो ये आप वहां पर कहते हैं ना, मैं कहता हूं हमेशा आप एक्चुअल prelims के पहले 50 से 60 मॉक टेस्ट देंगे। क्यों? आप ऐसे बहुत सवाल कर चुके होंगे तो आपके अंदर ना एक, एक इंस्टिंक्ट डेवलप हो जाती है, तो उस इंस्टिंक्ट से आप ये आंसर कर सकते थे। अदरवाइज पढ़ा है ये जानना बहुत आसान नहीं है। बाकी ऑप्शंस जानबूझ के यूपीएससी ने ऐसे दिए हैं कि आप देख के पकड़ लोगे वो गलत कह रही है। तो वो इंस्टिंक्ट वाला सवाल था। ये इंस्टिंक्ट तभी होगा जब आप prelims के पहले 50 से 60 मॉक टेस्ट दे चुके होंगे। <coughs> चलिए, with reference to pulse production in India कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, बताइए कौन कौन सी सही है। तो देख लीजिए भैया, ये होता है ग्रीन ग्राम, ये होता है ग्रीन ग्राम, मूंग दाल है मेरे समझ से, मूंग दाल जिसको हम कहते हैं। मूंग है कि तुअर है? तुअर तो नहीं है, तुअर है क्या? शायद शायद तुअर है, एक बार देख लीजिएगा जो भी है, मुझे मूंग और तुअर में भी कंफ्यूजन है। बेसिकली ये है ग्रीन ग्राम, जो भी है यही है ग्रीन ग्राम। तो ग्रीन ग्राम आप अगर देखें तो ये हाफ ऑफ पल्स प्रोडक्शन है, तो ये तो कतई नहीं है भैया, कितना कम बनता है। तो आप अगर देखें टोटल पल्स प्रोडक्शन कितना है, लगभग 23 मैट्रिक मिलियन टन। उसमें से आप अगर देखें तो ग्रीन ग्राम की जो मात्रा है प्रोड्यूस करने की वो है 2.37 मिलियन टन, तो कहीं से भी आधी तो नहीं है। तो स्टेटमेंट 2 क्या है? इनकरेक्ट है। स्टेटमेंट 1, ब्लैक ग्राम खरीफ और रबी दोनों होती है, वो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ब्लैक ग्राम को आप खरीफ और रबी कभी भी कल्टीवेट कर सकते हो। स्टेटमेंट 3, पिछले 3 डिकेड में यदि हम देखें खरीफ पल्स की प्रोडक्शन इंक्रीज हुई है, वहीं रबी में पल्स की प्रोडक्शन डिक्रीज हुई है, तो ये बात गलत है। खरीफ प्रोडक्शन और रबी में भी, खरीफ हो या रबी, दोनों में पल्स प्रोडक्शन क्या हुई है? इंक्रीज हुई है। ऐसा नहीं है खरीफ वाली इंक्रीज हुई है रबी वाली डिक्रीज की है, ना, ऐसा नहीं है, दोनों इंक्रीज की है। तो आंसर क्या है? ए वन ओनली। चलिए नेक्स्ट देखिए, ये कौन सा क्रॉप है? तो ये बड़ा सिंपल आपको दे दिया था, ये सिंपल क्वेश्चन था। तो 50 से 100 सेंटीमीटर पानी चाहिए, इसको फ्रॉस्ट नहीं चाहिए, 210 दिन तक बिना फ्रॉस्ट होना चाहिए, वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए जिसमें मॉइस्चर हेल्ड रहे। तो ये कौन सी बात हो रही है? रेगुर सॉइल की बात हो रही है। 50 से 100 सेंटीमीटर बारिश कहाँ चाहिए? कॉटन में ही चाहिए। बाकी जूट ईस्टर्न इंडिया बहुत बारिश, शुगर केन बहुत ज़्यादा काफ़ी बारिश, 125 सेंटीमीटर 130 सेंटीमीटर बारिश चाहिए होती है। चाय को 175 200 सेंटीमीटर बारिश चाहिए, जूट को भी करीबन 200 सेंटीमीटर जैसी बारिश चाहिए। तो कॉटन ही है वो जो मराठवाड़ा विदर्भा के सूखे इलाकों में ग्रो होती है। तो जाहिर सी बात है 50 से 100 सेंटीमीटर वाला क्या था? कॉटन था। तो बस आपको इतना सा फैक्ट जानना था। तो ये क्वेश्चन तो मैं कहूंगा सिंपल था, सिंपल था।
नेक्स्ट देखते हैं, सोलर वाटर पंप की बात हो रही है तो पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो सोलर पावर का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ सरफेस पंप में कर सकते हैं, सबमर्सिबल पंप नहीं। सबमर्सिबल पंप यानी पानी के अंदर, पानी के अंदर जो टंकी के नीचे जो पानी के अंदर डूबा रहता है और पानी पंप करता है उसको क्या कहते हैं, सबमर्सिबल पंप। तो ऐसा थोड़ी है, सोलर पावर तो कहीं से भी दो, पानी के अंदर पंप है आपका, सोलर पैनल तो बाहर ऊपर में रहेगा ना, वो तो खाली बिजली कनेक्ट करके उसको पावर दे देगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, सोलर पावर बाहर लगेगा, सोलर पैनल बाहर रहेंगे। और हाँ, हो सकता है कुएं के अंदर सबमर्सिबल पंप डाला हुआ रहे तो वो पंप करके ऊपर भेज दे, लेकिन इसको जो पैनल लगी हुई है जो बिजली दे रही है वो तो कुछ इसी प्रकार से बिजली का ट्रांसफर हो रहा है। तो सोलर पंप, सोलर पावर से आप सोलर पंप, सरफेस पंप भी इस्तेमाल कर सकते हो, सबमर्सिबल पंप भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो स्टेटमेंट वन क्या है, गलत है। स्टेटमेंट टू अगर हम देखें तो सोलर पावर का इस्तेमाल किया जा सकता है सेंट्रीफ्यूगल पंप में and not the ones with piston. भैया आपकी मर्जी है, आप सोलर पावर से जनरेट करके सेंट्रीफ्यूगल जो गोल गोल घूम के पानी जमा करता है वैसा पंप बनाओ, या पिस्टन के थ्रू पुश करके पानी फेंके वैसा पंप बनाओ, आपकी मर्जी है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। ओशनोग्राफी कब स्टार्ट होगा सर? ओशनोग्राफी इसी महीने करना है स्टार्ट, इसी महीने खत्म भी करेंगे, तो इसी महीने होगा। चलिए, ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो आपसे पूछ रहे हैं शुगर केन के बारे में सवाल पूछा जा रहा है, इसमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट सही है। तो इसका आंसर था सी वन एंड फोर ओनली। तो हाँ भाई, सीड मटेरियल जो है उसको आप बचा सकते हैं अगर आप बर्ड चिप सेटिंग्स का इस्तेमाल करें। नर्सरी में मतलब क्या होता है बेसिकली, जैसे मैंने चावल के बारे में कहा कि पहले नर्सरी में लगाइए फिर खेत में लगाइए, कुछ वही तरीका है। आपने सुना होगा सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव, तो कुछ उसी इनिशिएटिव के तहत क्या करते हैं, पहले आप उसको नर्सरी में लगाते हैं और फिर जब थोड़ा बड़ा हो जाता है फिर खेत में लगाते हैं, तो ट्रांसप्लांट करते हैं मेन फील्ड में। तो इससे क्या होता है, जो सीड आप ऐसे लगा के बर्बाद कर देते हो वो नहीं होता, नर्सरी में उनकी अच्छी देखरेख होती है, फिर जब खेत में लगाते हैं तो कम सीड में ही बहुत ज़्यादा पौधा हमारा हो जाता है। तो स्टेटमेंट वन तो सही है, तो आप दो ऑप्शन तो एलिमिनेट कर सकते थे। अब टू और थ्री थोड़ा टेक्निकल था। कौन से चैनल पर? Let's crack पर, Let's Crack पर, बी टू एम पर नहीं आएगा, Let's Crack पर आएगा।
तो जब डायरेक्ट प्लांटिंग होती है तो germination percentage single budded sets में ज्यादा है compare to sets with many buds. नहीं, ऐसा नहीं है, ये उल्टा है। तो इस पर कभी चर्चा करेंगे, मैं एग्रीकल्चर का भी कुछ कोर्स बनाऊंगा तो उस टाइम देखेंगे। तो ये क्वेश्चन मैं कह सकता हूं ये डिफिकल्ट था, करना आसान नहीं था इसको। तो इसके इसमें आंसर क्या है, वन एंड फोर है। शुगर केन अगर आप देखें तो टिश्यू कल्चर के माध्यम से भी प्रोड्यूस की जाई जा सकती है। तो आंसर क्या है, सी वन एंड फोर। नेक्स्ट अगर आप देखें इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर कौन कौन सा है इसमें से, तो इकोलॉजिकली फ्रेंडली अगर हम देखें तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, लैंड में बार बार आप क्रॉप बदलो तो क्या हो रहा है, अभी राइस लगाए, फिर वीट लगाए, फिर मेज लगाए, तो क्या हो रहा है, अलग अलग क्रॉप बदल रहे हैं, तो मिनरल जो नीड्स हैं वो मिनरल क्या हो जा रही है, वो टाइम के साथ बदल जा रही है, तो सॉइल पे उसकी उर्वरता क्या होती है, बनी रहती है। तो यस, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन एक तरीका है। लेग्यूम इंटेंसिफिकेशन क्या होगा, लेग्यूमिनस क्रॉप ज्यादा ग्रो करोगे तो लेग्यूमिनस क्रॉप क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्स करते हैं, तो सॉइल में नाइट्रोजन क्या होती है, धीरे धीरे बढ़ जाती है। <clears throat> टेंसियोमीटर का इस्तेमाल करना, तो टेंसियोमीटर क्या करता है, पानी में कितना मॉइस्चर है मिट्टी में, आप मिट्टी में लगा दो टेंसियोमीटर, वो बताएगा कितना मॉइस्चर है इसमें, तो आप पानी को ऑप्टिमली यूटिलाइज कर जाओगे अगर आप टेंसियोमीटर से मॉइस्चर लेवल सॉइल की कैलकुलेट करते रहोगे तो। तो ये भी क्या है, बिल्कुल सही है। वर्टिकल फार्मिंग, तो वर्टिकल फार्मिंग में आप देखो तो आप क्या करते हो, हाइड्रोपोनिक्स वगैरह, या फिर नॉर्मल फार्मिंग क्या खेत में हो रही है, वर्टिकल फार्मिंग क्या होती है, लैंड को मिनिमल यूटिलाइज करके कुछ इस प्रकार से वर्टिकली जब आप खेती करनी शुरू कर दो, कैसे, दीवार पे, दीवार पे करो, या फिर जाली लगा दो उस पे करो, या फिर बिल्डिंग में अलग अलग फ्लोर्स पे करो, है ना। तो एक्वापोनिक्स जिसको कहते हैं, हाइड्रोपोनिक्स भी जिसको कहते हैं, कुछ पानी में सॉइल का इस्तेमाल ही नहीं हो रहा, अलग अलग फ्लोर में एक्वेरियम की तरह बना के रखा है आपने और उसमें हाइड्रोपोनिक्स हो रहा है, पानी में तैरता हुआ आप एग्रीकल्चर कर रहे हो, तो वैसा कर सकते हो। या फिर आप क्या कर सकते हो, तो जाली वगैरह में लगा सकते हो, तो वो क्या करेगा, वर्टिकल फार्मिंग भी क्या है, तो उसमें आप देखोगे तो सॉइल पे डैमेज कम से कम होगा, लैंड पे लोड कम से कम आएगा। तो वन टू थ्री फोर इसके आंसर हैं। तो ये वहीं पर देखिए, आप कितना भी पढ़ लीजिए ये सारे सवाल ना, ऐसा नहीं है कि आपको आता है, आपने पढ़ा है, ये नहीं पढ़ेंगे आप, ये आपको वहीं पर दिमाग लगाना है, सोचना है और करना है। ये पढ़ के नहीं आएगा। अभी ये पढ़ लीजिए, अगली बार ऐसा ही कुछ और सवाल आएगा, तब भी यही होगा, आप वहां पर बैठेंगे और तब दिमाग लगा के सोचेंगे।
ये लीजिए भैया टफ क्वेश्चन आ गया। तो देखिए क्या कहते हैं, तो कल्चरल हिस्ट्री के अनुसार कुछ पेयर दिए हुए हैं। तो पहला है परिव्रजक, परिव्रजक तो ये कहते हैं रिनंसिएंट एंड वॉन्डरर के लिए कहा जाता था ये टर्म, बिल्कुल सही है ये टर्म। श्रमण, श्रमण एसेंशियली गौतम बुद्ध, महावीर जैन, इन सबको कहा जाता था श्रमण। श्रमण क्या होते हैं? सीकर, सीकर जो ज्ञान की तलाश में घर से निकल जाते हैं तो उनको कहते हैं श्रमण। तो इसलिए जैनिज्म, बुद्धिज्म, इनको क्या कहते हैं, कौन सा ट्रेडिशन से निकला है? श्रामण ट्रेडिशन से निकला है, श्रमण ट्रेडिशन से निकला है। तो ये लोग क्या है? सीकर हैं, ज्ञान के, ज्ञान को लेने के लिए घर छोड़ के बाहर निकल जाते हैं, तो उनको कहते हैं सीकर। तो साधु की तरह सीक करते हैं नॉलेज, तो that is श्रमण। तीसरा है उपासक, तो जो बुद्ध के फॉलोअर्स थे उनको उपासक कहा करते थे। तो आंसर क्या है? वन एंड थ्री। क्या आना जरूरी था? मुझे तो मुश्किल लगा ये सवाल, मुझे मुश्किल लगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये देख लीजिएगा आप अंदर में डेफिनेशन जो है। चलिए नेक्स्ट देखें तो इंडियन एलिफेंट्स को लेके बुद्धिज्म में पीएचडी। देखिए बहुत पहले ना, मतलब जब मैं कह सकता हूं आज से पांच साल पहले इस टाइप के सवाल आते थे तब पढ़ा करते थे, फिर आने बंद हो गए, लोगों ने पढ़ना छोड़ दिया, अब वापस से आने शुरू हो गए हैं तो पढ़ना शुरू कर दीजिए। तो चलिए इंडियन एलिफेंट्स की बात हो रही है, इसमें से बताइए। तो ये नंबर वन है कि जो लीडर होती है एलिफेंट ग्रुप की वो फीमेल होती है। तो जिस जिसने डिस्कवरी देखा है अच्छे से उसको ये आता होगा, तो उसको ये आता होगा, है ना। तो ये वाली चीजें आपको जाननी चाहिए। ह्यूनसैंग को चाइनीज परि-, परिव्रजक कहा करते थे। Yes, who did not live permanently at any one place, तो that was परिव्रजक, रिनंसिएंट एंड वॉन्डरर। सही बात, बहुत बढ़िया कंगना, बहुत बढ़िया। तो आप अगर देखें तो एलिफेंट ग्रुप की जो लीडर होती हैं वो फीमेल होती हैं, that is true. तो कुछ टाइम तक जो हाथी होते हैं उनके साथ रहते हैं, फिर जब थोड़े बड़े हो जाते हैं तो मेल हाथी अलग हो जाते हैं। स्टेटमेंट टू, जो मैक्सिमम जेस्टेशन पीरियड है, जो पेट में रहता है हाथी, दैट इज 22 मंथ्स। तो ये स्टेटमेंट भी अगर आप देखो तो बिल्कुल सही है। तो हाथी लंबे टाइम तक पेट में रहता है compare to other animals. Statement three अगर देखें तो elephant can go on calving till the age of 40 years only, तो नहीं, ये नहीं है, ये गलत है। लेकिन ये जो ऑप्शन था ना स्टेटमेंट टू थ्री भले ना आए, आपको स्टेटमेंट फोर आना चाहिए था। क्यों? क्योंकि एलिफेंट सेंसस हमेशा न्यूज में आता है, तो आपको मालूम होना चाहिए हाईएस्ट एलिफेंट पॉपुलेशन इंडिया में कहां पर है, तो वो केरला में नहीं है भैया, वो कहां है? कर्नाटका में है, कर्नाटका में है। तो स्टेटमेंट फोर अगर आप देखो तो वो क्या है?
वो गलत है, वो गलत है, तो उससे आप कुछ कर सकते थे, है ना, उससे आप कुछ कर सकते थे। तो ये एक्चुअली 1 2 3 4 इसमें बिगड़ गया है, इसमें बिगड़ गया है। तो ये एक्चुअली एक ही स्टेटमेंट का है। Gestation period 22 months and elephant can go on normally calving calving till the age of 40 years only. तो आपको ये जानना चाहिए था, तो आप 3 क्या कर सकते थे, एलिमिनेट कर सकते थे। <clears throat> चलिए नेक्स्ट कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, तो नागरहोल, सत्यमंगलम, वायनाड, ये सारे के सारे आप अगर देखो तो ये सारे के सारे कावेरी में है, लेकिन पापी कोंडा कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में है, स्पेशली कहाँ पर? ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में है। तो पापी कोंडा नेशनल पार्क कहीं से भी कावेरी बेसिन में नहीं है, रादर कहाँ पे है ये? तो आप अगर देखोगे पापी कोंडा तो ये आंध्र प्रदेश में है, ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में, कावेरी से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो 2 वाले क्या करोगे, सीधा निकाल दो, ठीक है, 2 वाला आप निकाल दो, बच्चा 3 एंड 4, 1 3 एंड 4। नागरहोल कहाँ है? कर्नाटका में है। ये जो हाथी के मुंह में बॉम्ब फोड़ दिया था इसीलिए क्वेश्चन दिया, आ, इसीलिए दिया कह सकते हैं, कह सकते हैं, और तो कुछ कारण दिखता नहीं है सूरज, ये सवाल क्यों पूछा, और कुछ कारण नहीं दिख रहा। चलिए नेक्स्ट देखिए, तो Ceylon frog mouth, copper set bar, coppersmith barbet और ये सारी चीजें दिए हैं। तो ये क्या है? व्हाइट थ्रोटेड रेड स्टार्ट, ये सब यही है, जान यही है वो पंछी जिसका व्हाइट कलर का गला है, व्हाइट थ्रोटेड रेड स्टार्ट। ये क्या है? बर्ड है, बर्ड है। नेक्स्ट सवाल अगर आप देखें तो ये जो कुछ प्रोटेक्टेड एरिया दिए हैं इसमें पूछ रहे हैं इंडियन स्वैम्प डियर बारहसिंघा, ये हार्ड ग्राउंड में अच्छे से थ्राइव करता है एंड इज एक्सक्लूसिवली ग्रामिनोवोरस। क्या मतलब? मतलब वो जानवर वो बस और बस क्या खाता है? घास खाता है, ग्रामिनीवोरस। तो ग्रामिनीवोरस जो जानवर है वो कह रहे हैं ये वो जानवर है कहाँ पाया जाता है? तो कान्हा नेशनल पार्क अगर आप देखें तो वहां पर बारहसिंघा बहुत ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, उनकी कैप्टिव ब्रीडिंग प्रोग्राम भी चलाई गई है, तो ये आपको पढ़ाया भी गया है एनवायरनमेंट के दौरान। तो ये कान्हा नेशनल पार्क है। स्टील स्लैग, तो इसका क्या क्या इस्तेमाल हो सकता है? स्टील बनाते टाइम जो इंप्योरिटीज लास्ट में जो अपनी स्टील की जो प्लांट होती है, स्टील प्लांट, उसमें जो लास्ट में स्लैग जो इंप्योरिटीज छूटती हैं उसका क्या इस्तेमाल हो सकता है? क्या ये रोड के बेस को बनाने में काम आते हैं? जी आते हैं। क्या ये एग्रीकल्चरल सॉइल के लिए इस्तेमाल होते हैं? तो एग्रीकल्चर सेक्टर में आप देखें तो ये सॉइल, ये क्या होते हैं? बेसिक होते हैं, अल्कलाइन होते हैं। तो सॉइल में डाल दोगे तो उसकी एसिडिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, सॉइल अल्कलाइन हो जाएगा।
तो उसको जो न्यूट्रिएंट्स भी हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स भी सॉइल को मिल जाएंगे। इसके सिवा आप देखो, इसके सिवा आप देखो तो आप सीमेंट भी बना सकते हो इसको इस्तेमाल करके। तो कम एनर्जी में इसको मिक्स करके आप सीमेंट बना सकते हो। तो स्टेटमेंट वन, टू एंड थ्री सही है, स्टेटमेंट वन, टू एंड थ्री सही है। नेक्स्ट दिया गया है इनमें से कौन से मस्क डियर को देखने के ज्यादा चांसेस कहां पर हैं? किशनपुर, मानस, अस्कोट, गंगोत्री। तो आपको जानना था भैया मस्क डियर तो पहाड़ों में ही होगा, तो इनमें से कौन सा पहाड़ों वाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है? तो अगर आप देखें अस्कोट और गंगोत्री दोनों के दोनों उत्तराखंड में हैं, और ये जो जानवर है यही है मस्क डियर। तो अस्कोट और गंगोत्री जो नेशनल पार्क है वहां पर आप देखो मस्क डियर पाए जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो क्वेश्चन है, तो <clears throat> कार्बन फुटप्रिंट को कम करने के लिए इनमें से क्या-क्या इस्तेमाल किया जाया जा सकता है गांव में रोड को बनाने के लिए? इकोलॉजिकली अच्छा रोड हो, कार्बन की कम से कम खपत हो, कार्बन की कम से कम प्रोडक्शन हो, तो वो कौन सा रोड होगा, उसमें क्या-क्या होना चाहिए? तो उसमें क्या कॉपर स्लैग होना चाहिए, क्या कोल्ड मिक्स एस्फाल्ट टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, जियो टेक्सटाइल होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले ना तो ये कोल्ड मिक्स एस्फाल्ट टेक्नोलॉजी देख लीजिए, ये न्यूज में रहता है। तो बेसिकली क्या होता है ना, जब आप एस्फाल्ट बनाते हो, कोल्टार देखा है कैसे बनता है, बहुत हाई टेम्परेचर में पिघलाया जाता है। तो वो हाई टेम्परेचर अटेन करने के लिए क्या चाहिए, बहुत ज्यादा फ्यूल चाहिए, जलाओगे, इतनी एनर्जी लगाओगे तब जाके वो एस्फाल्ट बनेगा, बिटुमिन जिसमें मिक्स होके आप इस्तेमाल कर पाओगे। तो नॉर्मल तरीका जो होता है वो क्या होता है, हॉट मिक्स एस्फाल्ट टेक्नोलॉजी होती है। तो इतनी ज़्यादा एनर्जी की खपत होती है। तो आजकल एक नई टेक्नोलॉजी आ गई है, कोल्ड मिक्स एस्फाल्ट टेक्नोलॉजी। उसमें उसे पिघलाने की ज़रूरत नहीं है, गर्म करने की ज़रूरत नहीं है, ठंड में ही उसको, ठंडे में ही उसको मिक्स कर सकते हो। तो ये क्या है, एनर्जी की इसमें कम खपत होगी। तो स्टेटमेंट फोर तो भैया गलत है, गलत है। बचा one and five, one two and three, two तो पक्का सही है। तो आंसर क्या हो गया, वन टू थ्री। तो जियो टेक्सटाइल भी आप देखो तो सरकार के एक नए न्यूज में हमेशा रहता है, सरकार ने क्या किया है, स्कीम बनाया है जिसमें जियो टेक्सटाइल का इस्तेमाल करना है रोड्स बनाने में, तो वो भी सही है, वो भी सही है। तो आंसर क्या हो गया, one two and three. Geo textile क्या हो गए, ऐसे टेक्सटाइल को कहते हैं टेक्निकल टेक्सटाइल्स। ये वो कपड़े हैं जो टेक्निकल प्रोसेस में यूज किया जाता है। तो जियो इंजीनियरिंग के लिए जो टेक्सटाइल, जो कपड़े का इस्तेमाल किया जाए उसको क्या कहेंगे, जियो टेक्सटाइल।
तो कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, आपसे पूछा गया है इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। पोर्टलैंड सीमेंट, पोर्टलैंड सीमेंट जो अपना आपने पीओपी का काम देखा है, पीओपी का काम होता है सुना है, तो उसमें जो सीमेंट होता है व्हाइट सीमेंट, उसी को कहते हैं पोर्टलैंड सीमेंट। पोर्टलैंड सीमेंट और कुछ नहीं होता, व्हाइट सीमेंट, व्हाइट सीमेंट जिसकी मूर्तियां बनती हैं, जिसकी मूर्तियां बनती थी, है ना, पोर्टलैंड सीमेंट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो कोल ऐश, ये सिंपल क्वेश्चन था। कोल ऐश अगर आप देखें तो उसमें क्या होता है, हैवी मेटल्स भर भर के होते हैं, आर्सेनिक, लेड, मर्क्यूरी होता है, बिल्कुल होता है। कोल फायर्ड पावर प्लांट देखें तो कोल में सल्फर होता है, नाइट्रोजन होता है, जलेगा SO2 NO2 बनाएगा, ये भी क्या है, बिल्कुल सही है। इंडियन कोल में देखें तो हाई ऐश कंटेंट होता है, दैट इज वेरी ट्रू। तो स्टेटमेंट क्या सही हो गया, वन टू एंड थ्री इसमें सही हो गया। इंडियन कोल की ये कैरेक्टरिस्टिक है, ऐश कंटेंट क्या है, बहुत हाई है, but sulphur content relatively lower है, लेकिन ऐश कंटेंट इंडियन कोल का बहुत हाई है। तो इसी को कम करने के लिए कोल वॉशरी का भी इस्तेमाल होता है, तो जिसमें हम इम्प्योरिटीज जो होते हैं उसको धो देते हैं तो ऐश कंटेंट कम कर देते हैं। आपको ये वाला टॉपिक भी पढ़ाया हुआ है जब हम एनवायरनमेंट में फ्लाई ऐश वगैरह पढ़े हैं। तो आंसर क्या है इसका, डी, 29 का D, one two and three. Next is biochar in farming. Biochar in farming, तो ये जो है ना, दिस इज बायोचार. तो आप अगर देखें तो ये चारकोल के जैसा सब्सटेंस है जो ऑर्गेनिक मटेरियल के जलाने से बनता है। जलाना मतलब कंट्रोल्ड तरीके से पायरोलिसिस उसका करोगे, अगर आप उसका पायरोलिसिस करोगे तो ये जो बनेगा this is called as the biochar. Biochar तो एनवायरमेंट में आपको पढ़ाया था जब ये करंट वाला टॉपिक मैंने उसमें कराया है, तो बायोचार क्या है वो तो आप जानते थे। तो बायोचार अगर आप देखें तो it can be used as part of the growing medium in vertical farming. तो बेसिकली मिट्टी के जगह इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है भाई, कर सकते हैं। तो जब बायोचार है ग्रोइंग मीडियम में तो नाइट्रोजन फिक्सिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ये प्रमोट करता है। ये जानना आसान नहीं है कि आपको ये मालूम हो ही हो, ये जरूरी नहीं है आप जाने ही जाने। स्टेटमेंट थ्री, जब बायोचार ग्रोइंग मीडियम में होता है तो ये पानी को लंबे देर तक होल्ड करके रखता है, ये फिर भी आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो वन एंड थ्री सही है, वन टू एंड थ्री में आपको थोड़ा डाउट होगा। इसका आंसर क्या है, वन टू एंड थ्री, ये आपको पढ़ना था। तो ये जब करंट कराया है उस टाइम पे ये बायोचर हमने क्या है देखा था उस टाइम पे। तो नेक्स्ट देखते हैं, ये करंट वाले टाइम पे कराया था। नेक्स्ट अगर देखें तो इनमें से एग्रीकल्चर में पब्लिक इन्वेस्टमेंट क्या कही जा सकती है? तो आप अगर देखें तो टू, थ्री एंड सिक्स इन्वेस्टमेंट है, यानी वन, फोर एंड फाइव क्या है, इन्वेस्टमेंट नहीं है। तो एमएसपी को फिक्स करना ये क्या है, ये क्या कोई इन्वेस्टमेंट है? नहीं साहब, ये तो सब्सिडी है। फ्री इलेक्ट्रिसिटी देना इन्वेस्टमेंट है? नहीं, ये सब्सिडी है। एग्रीकल्चर लोन को वेव कर देना, क्या ये इन्वेस्टमेंट है? नहीं, ये सब्सिडी है, ये सब्सिडी है। तो कंप्यूटराइजेशन करना प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज को, तो ये क्या है, इन्वेस्टमेंट है, आने वाले वक्त में रिटर्न देने वाला है। सोशल कैपिटल डेवलपमेंट है ना, किसान एक दूसरे को जाने, एक दूसरे से सीखें, आने वाले वक्त में रिटर्न देगा। Setting up of cold storage facility, wastage कम होगी, आज इन्वेस्ट करोगे, पैसा खर्च करोगे, कल को रिटर्न मिलेगा। लेकिन एमएसपी फिक्स कर दो, कल को कोई रिटर्न है बस एक बार, तो ये क्या कहलाई, सब्सिडी। इलेक्ट्रिसिटी दे दिया, कल को कुछ मिलेगा नहीं, आज दिया आज खाया, रिटर्न क्या था, तो बस आज मिला, आगे नहीं मिलेगा, तो ये क्या है, सब्सिडी है। एग्रीकल्चरल लोन वेव कर दिया, तो क्या कुछ इन्वेस्टमेंट किया? नहीं, सब्सिडी दिया, आगे कुछ नहीं मिलेगा, बस आज थोड़ा फायदा मिल सकता है। आशा जी, ये क्वेश्चन आपको याद है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो किया था हमने जस्ट एग्जाम के कुछ दिन पहले, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो क्या है, आशा जी ने सही भी किया था ये सवाल, मुझे याद है। तो interest coverage ratio of a firm से आप क्या समझते हैं? तो आप अगर देखें तो बेसिकली इंटरेस्ट कवरेज रेशियो क्या होती है कि कोई भी फर्म, मान लीजिए मान लीजिए ये बेसिकली हुई, इसी को हम कहते हैं, इसी को हम कहते हैं how well a firm can pay the interest on outstanding debt. तो इसी को कहते हैं टाइम्स इंटरेस्ट अर्न्ड। मान लीजिए एक कंपनी है, एक कंपनी है, इसको जो लोन लिया है उस लोन में सालाना इसको सौ रुपए इंटरेस्ट देने पड़ते हैं पिछले लोन के। मान लीजिए ये कंपनी, मान लीजिए ये कंपनी हजार रुपए कमाती है साल भर में, प्रॉफिट है हजार रुपए का, तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो हुआ ये अपने इंटरेस्ट को कितने टाइम्स कवर करती है, अभी देखें तो दस गुना, मतलब अभी जो इंटरेस्ट है ऐसे दस गुना इंटरेस्ट को वो कवर करेगी, उतने इंटरेस्ट को वो क्या कर सकती है, पे कर सकती है। एक बार जब वो उससे ज्यादा हो जाए, मान लीजिए मतलब इंटरेस्ट जो पे करना हो वो एक हजार एक रुपया हो गया, तो कंपनी अब इंटरेस्ट नहीं पे कर पाएगी, कंपनी क्या हो गई, बैंकरप्ट हो गई। तो इसी को कहते हैं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। ये जो रेशियो है thousand by hundred that is ten, ये क्या है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। तो अगर आईसीआर बढ़ गया, टेन था मान लीजिए अब हो गया ट्वेंटी, मतलब कि अब कितना कमाने लगी कंपनी, दो हजार। तो अब ये कंपनी कमजोर है या जब आईसीआर टेन था तब ये कंपनी कमजोर थी? जाहिर सी बात है जब टेन था तब कमजोर थी, अब ट्वेंटी हो गया, मतलब कंपनी क्या है, मजबूत स्थिति में है, अब बीस गुना अपने इंटरेस्ट को कवर कर सकती है। तो आप अगर देखें तो higher a borrowing firm's level of ICR the worse it is ability to service its debt. यानी कि ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। जितना ज्यादा आईसीआर ज्यादा हो जाएगा वो कंपनी उतने इजीली अपने डेट को सर्विस कर पाएगी। तो स्टेटमेंट थ्री तो भैया गलत है। आईसीआर को क्यों पढ़ा जाता है, तो बैंक्स देखती हैं हर कंपनी को लोन देने के पहले उसकी इंटरेस्ट कवरेज रेशियो क्या है, तो इससे उसको पता चल जाता है इस वक्त वो बैंक की क्या रिस्क है और आने वाले दिनों में भी क्या रिस्क होगी। तो आंसर क्या है, ए वन एंड टू ओनली। तो आने वाली रिस्क एंड प्रेजेंट रिस्क दोनों इस इंटरेस्ट कवरेज रेशियो से बैंकर्स अनुमान लगा लेते हैं। तो राइस की प्राइस अब तक कौन-कौन इंपैक्ट कर रहे थे, तो आप देखें तो वन मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी करती थी, गवर्नमेंट की जो ट्रेडिंग होती थी जो कि रेगुलेट करती थी कितना राइस को एक्सपोर्ट करना है कितना नहीं करना है, वो भी राइस के दाम को इंपैक्ट करती थी। गवर्नमेंट कितना जमा कर लेती थी राइस को, वो भी इंपैक्ट करती है, और कंज्यूमर को कितना सब्सिडी देती है वो भी राइस के प्राइस को इंपैक्ट करती है। तो वन टू थ्री एंड फोर है आंसर। नेक्स्ट अगर देखें तो ये स्टेटमेंट है इंडिया श्रीलंका के ट्रेड, तो इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। इंडो श्रीलंका ट्रेड अगर हम देखें, स्टेटमेंट वन कहती है कंसिस्टेंटली इंक्रीज की है लास्ट डिकेड में। ना भैया, डिकेड में देखो तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे सब कुछ की है, तो ये स्टेटमेंट तो आप देखो तो एक मिनट एक मिनट एक मिनट, The value of India Sri Lanka trade has consistently increased in the last decade. फिर अगर आप देखो करेक्ट, तो वन तो मेरे हिसाब से करेक्ट। टोटल ट्रेड अगर आप देखो 2010 ऑनवर्ड्स तो इंक्रीज डिक्रीज इंक्रीज डिक्रीज किए। नहीं, ये आंसर में ना मुझे कुछ लगता है कुछ एक बार देखना होगा इस आंसर में, इस आंसर में एक बार मुझे चेक करना होगा, एक बार मुझे चेक करना होगा ये। तो एक मिनट बाकी ऑप्शन देखते हैं। नेपाल क्या इंडिया का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है? कतई नहीं। इंडिया का जो largest trading partner South Asia में है वो तो बांग्लादेश है, वो तो बांग्लादेश है। तो स्टेटमेंट थ्री तो हर हालत में गलत हो गई। स्टेटमेंट टू हर हालत में सही है। टेक्सटाइल और टेक्सटाइल आर्टिकल्स अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट आइटम है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में ट्रेड के। स्टेटमेंट टू तो बिल्कुल सही है। और फिर अगर हम देखें statement one, the value of India Sri Lanka trade has consistently increased in the last decade, तो ये अगर देखें तो ये सही नहीं है। इंडिया का जो ट्रेड है ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे हुआ है, तो इसका आंसर टू ओनली होना चाहिए, टू ओनली होना चाहिए। एक बार फिर देखिएगा, एंड इसका कोई वैल्यू जो मैंने तो भैया ये उठाया है, एक बार ट्रेड बैलेंस जो है इंडिया श्रीलंका के ट्रेड का, एक बार और भी कोई सोर्स देखना होगा। मेरे हिसाब से आंसर टू ओनली होना चाहिए। अगेन ऐसे सवाल कैसे करें, पॉइंट ये उठता है। तो ये आपको कुछ तो देखिए कॉमन सेंस से कि साउथ एशिया में आपको मालूम होना चाहिए लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर कौन है, तो बांग्लादेश है, नेपाल नहीं है, तो ये तो मालूम होना चाहिए था। इसके सिवा इंडिया बांग्लादेश का ट्रेड क्या है आपको मालूम होना चाहिए, टेक्सटाइल टेक्सटाइल सेक्टर में है। बाकी स्टेटमेंट वन कैसे इंक्रीज हुआ है डिक्रीज हुआ है जानना थोड़ा कठिन था, थोड़ा कठिन था। भैया सिटर है, इनमें से कौन से कंट्री जी ट्वेंटी में है ये तो आपको मालूम होना ही चाहिए। Argentina, Mexico, South Africa, Turkey बिल्कुल है, ये सारे कंट्रीज आप देखो तो हैं। बाकी सब में देखोगे कोई ना कोई कंट्री ऐसा दे दिया है जो कि नहीं है। तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था, इसमें कोई डाउट नहीं है। किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम की बात हो रही है। Short term credit support is given to farmers for which of the following purpose. बहुत सारा पर्पस है, आपको एक लिस्ट दे दिया है और बोला है ऑल ऑफ द अबव। जो क्या क्या हो सकता है, किसान क्रेडिट कार्ड का क्या क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फार्म एसेट्स मेंटेन करना हो, वर्किंग कैपिटल लेना हो मेंटेनेंस के लिए फार्म एसेट्स के, या फिर हार्वेस्टर, ट्रैक्टर, मिनी ट्रक खरीदना हो, या फिर आप देखें तो फार्म हाउस होल्ड्स की कुछ कंजम्पशन रिक्वायरमेंट हो, कुछ खरीदना हो, पोस्ट हार्वेस्ट, हार्वेस्ट के बाद काटने, फसल काटने के बाद कुछ एक्सपेंडिचर हो रही हो, या फिर आप देखो तो फैमिली हाउस बनाना हो, या विलेज की कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी बनानी हो सो that बन के उसको स्टोर कर सकें। तो ये सारे चीज़ों के लिए आप केसीसी का उपयोग कर सकते हैं। सवाल उठता है क्या कोई ये पढ़ता है?
क्या क्या है यूजेज, तो ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता। यूपीएससी इस प्रकार के सवाल नहीं पूछती थी, लॉजिकल सवाल होते थे, ऐसे सवाल नहीं पूछती थी। क्या क्या इस्तेमाल है केसीसी का बता दो, तो ये सवाल नहीं पूछा करती थी। तो मैं कह सकता हूँ यूपीएससी के दिन थोड़े फिरे हैं, बहुत अच्छे दिनों में नहीं चल रही। चलिए ये क्वेश्चन अच्छा है, ये क्वेश्चन अच्छा है। ये कहता है कि जो खाद्य पदार्थ हैं, फूड है, उसका जो वेटेज है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में वो हाइयर है कंपेयर टू डब्ल्यूपीआई। तो आप अगर देखें तो जो कंज्यूमर बास्केट है उसमें फूड का वेटेज सच में काफी हाइयर है when compare to the wholesale basket. तो सीपीआई इन्फ्लेशन होता है, होलसेल प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन होता है, तो फूड सेंसिटिव कौन है ज्यादा? सीपीआई है, तो फूड का ज्यादा वेटेज है। यस। फिर अगर आप देखें, फिर अगर आप देखें स्टेटमेंट टू कहती है WPI does not capture changes in the price of service which CPI does. बिल्कुल सही है। डब्ल्यूपीआई अगर आप देखें तो ये क्या है? गुड्स ओनली। इसका जो बास्केट है वो गुड्स ओनली है। सीपीआई में गुड्स एंड सर्विसेज दोनों इंक्लूडेड होते हैं। तो ये तो बेसिक इकोनॉमी में पढ़ाया जाता है बिल्कुल शुरुआती दौर पे, तो ये तो मालूम होना चाहिए। Statement three, RBI has now adopted WPI as its key measure of inflation. तो ये तो भैया नाउ क्या होता है, अब तो सरकार बदल गई, जब 2014 के आसपास ऐसा हो गया था। आरबीआई ने क्या किया था, डब्ल्यूपीआई को नहीं सीपीआई के बेसिस पे इन्फ्लेशन कंट्री का नापना शुरू कर दिया था फर्स्ट अप्रैल 2014 ऑनवर्ड्स। जब क्या कर दिया था, जब से इन्फ्लेशन टारगेटिंग शुरू किया तब से ही कह दिया कौन सी इन्फ्लेशन आरबीआई नापेगी, सीपीआई इन्फ्लेशन। सीपीआई इन्फ्लेशन किस रेट में होनी चाहिए, four plus minus two percent, two percent to six percent के बीच में सीपीआई इन्फ्लेशन होनी चाहिए। तो आरबीआई कैसे इंडिया की इंडेक्स नापती है इन्फ्लेशन की, सीपीआई। तो स्टेटमेंट थ्री क्या है, गलत है। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, है ना, ये क्वेश्चन सिंपल था। फिर अगेन लीजिए अगला क्वेश्चन सिंपल आया। तो मिकोंग रिवर, मिकोंग रिवर अगर आप देखें तो कहां चलती है भाई मिकोंग रिवर?
तो ये जो नदी यहां पर ऐसे चलती है, इस नदी का नाम है मिकोंग नदी। कहां पर गिरती है? साउथ चाइना सी पे, अंडमान सी पे नहीं गिरती। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत। थेम्स, राम जी लंदन वाले देखी है, लंदन की गंगा थेम्स, तो कहां पे गिरती है? नॉर्थ सी, आयरिश सी पे नहीं, ईस्टर्न कोस्ट पे, नॉर्थ सी पे गिरती है, कुछ इस प्रकार। वोल्गा, सैलिनिटी जब आपको अच्छा ओशनोग्राफी नहीं पढ़ाया है तो वोल्गा कहाँ गिरती है? कैस्पियन सी में गिरती है। जाम्बेजी अफ्रीका में आप देखो तो इस प्रकार से इंडियन ओशन में गिरती है। तो स्टेटमेंट थ्री और फोर क्या है? सही है। स्टेटमेंट थ्री और फोर सही है। नेक्स्ट देखिए, तो पहला स्टेटमेंट कहता है जो एमएसपी का प्रोक्योरमेंट का लेवल है वो अनलिमिटेड है। अनलिमिटेड नहीं साहब, पच्चीस प्रतिशत of produce is the maximum जो एमएसपी के अंतर्गत खरीदा जाया जा सकता है। तो ये देखिए आर्टिकल से मैंने उठाया है। रिसेंटली राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा था कि on Tuesday urged the centre कि एमएसपी प्रोक्योरमेंट पे जो लिमिट आपने लगा रखी है पच्चीस परसेंट, वो बढ़ा के पचास परसेंट कर दीजिए। मतलब सीधा सीधा क्या है, अनलिमिटेड नहीं होता। क्या है एमएसपी प्रोक्योरमेंट? ट्वेंटी फाइव परसेंट का कैप है, जो प्रोड्यूस हुआ उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट ही प्रोक्योर आप कर सकते हो। स्टेटमेंट टू देखिए, यदि सीरियल्स एंड पल्सेस की बात हो तो एमएसपी क्या है? फिक्स्ड है। जिस तो case of cereals and pulses MSP is fixed एक ऐसे लेवल पे जहां तक मार्केट की प्राइस कभी नहीं आएगी। ऐसा है क्या? सीरियल्स और पल्सेस की कीमत एमएसपी में इतनी ज्यादा दी जाती है कि मार्केट के प्राइस से कई ऊपर, ऐसा तो नहीं है। एमएसपी के दाम कैसे तय किए जाते हैं? Commission on agricultural cost and prices होती है, वो क्या करती है? वो दाम तय करती है एमएसपी के ए टू प्लस एफ एल वाले मेथड से, one point five of A two plus F L वाले मेथड से। आई होप ये याद होगा, ए टू प्लस एफ एल, अगर आप डेली न्यूज फॉलो किए थे जब मैंने कराया था। चलिए नेक्स्ट है इकोनॉमी का ही। कमर्शियल पेपर एक short term unsecured promissory note है। तो कमर्शियल पेपर देखें तो अनसिक्योर्ड शॉर्ट टर्म डेट है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट हुआ। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट अगर हम देखें तो ये अगर देखें तो कमर्शियल बैंक्स इशू करते हैं सात दिन से एक साल के लिए, तो शॉर्ट टर्म के लिए होता है इशू, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होता, शॉर्ट टर्म के लिए इशू होता है। कॉल मनी, कॉल मनी देखें तो शॉर्ट टर्म फाइनेंस के लिए रेज किया जाता है।
एक से चौदह दिन के लिए। एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, मान लीजिए एसबीआई है, उसको चाहिए कुछ पैसे चौदह दिन के लिए, तो क्या रेज करेगी ये? कॉल मनी। और मान लीजिए दूसरी बैंक है, उसके पास सरप्लस पैसा है, वो क्या करेगी? इसको कॉल मनी के थ्रू पैसा दे देगी। तो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से दूसरा के पास कैसे जाता है? कॉल मनी से जाता है शॉर्ट टर्म के लिए, एक से चौदह दिन के लिए। तो ये क्या हो गया? सही हो गया। नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, zero coupon are the interest bearing short term bonds. नहीं भैया, जीरो कूपन में ना कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता, बस इतना होता है अगर ये बॉन्ड की फेस वैल्यू सौ रुपए की है तो इसको आज इशू किया जाता है नाइन्टी एट रुपीज में। मतलब मतलब क्या हुआ कि जब मैच्योरिटी हो जाएगी एक साल बाद, तब इस व्यक्ति ने जिसने इन्वेस्ट किया इस बॉन्ड पे, इसको सौ रुपए मिलेंगे। जब खरीदा था तो नाइन्टी एट में खरीदा था, मतलब दो रुपए का मुनाफा। तो डिस्काउंट में इशू किया जाता है। तो जीरो कूपन इंटरेस्ट बियरिंग है? कतई नहीं, कतई नहीं। तो आपको यही जानना था। तो आंसर क्या है इसका? आंसर क्या है इसका? आप अगर देखो तो बोथ वन एंड थ्री, टू और फोर क्या है? गलत है। चलिए नेक्स्ट अगर हम देखें तो एफडीआई क्या बेस्ट डिफाइंड है? तो एफडीआई अगर देखो तो ये इक्विटी फ्लोज हैं जो कि non debt creating capital flows हैं इंडिया के। तो आप देखो तो क्या है, लार्जली नॉन डेट, डेट यानी उधारी, जो उधारी ना बनाते हो और उसके माध्यम से जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता हो उसको क्या कहेंगे? एफडीआई। एफडीआई मालिकाना अधिकार बदलता है इसमें, तो कैपिटल फ्लो भी हो रहा है। कैपिटल फ्लो यानी कैसे खर्चे के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट हो रही है, तो कैपिटल फ्लो हो रहा है और उधार के बिना, बिना लोन के, तो non debt creating capital flow मैं अपनी पार्टनरशिप बेच के करूं तो उसको क्या कहते हैं? एफडीआई कहते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो international trade of India at present, इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो आप अगर देखें तो सबसे पहले तो जान लीजिए स्टेटमेंट वन क्या है। क्या इंडिया की export less than its merchandise import है? सही बात है। इंडिया का क्या होता है? नेट ट्रेड डेफिसिट में जाता है, सरप्लस में नहीं है। तो हमारा मर्चेंडाइज यानी गुड्स, सर्विस नहीं, गुड्स, गुड्स के, गुड्स को क्या कहेंगे? मर्चेंडाइज ट्रेड, है ना, गुड्स का ट्रेड। तो गुड्स का जो एक्सपोर्ट्स है वो इंपोर्ट्स के गुड्स के कंपैरिजन में क्या है? कम है। तो ये स्टेटमेंट क्या है? बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट टू देखिए, इंडिया का जो आयरन, स्टील, केमिकल, फर्टिलाइजर और मशीनरी का इंपोर्ट है वो डिक्रीज कर गया है इन दिनों। नहीं भैया, केमिकल, फर्टिलाइजर, मशीनरी इंपोर्ट बहुत ज्यादा हमारा बढ़ रहा है, डिक्रीज नहीं किया है। स्टेटमेंट थ्री देखिए, इंडिया की जो सर्विस एक्सपोर्ट है वो सर्विस इंपोर्ट से ज्यादा है। मतलब क्या है, India net exporter of service है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट फोर, इंडिया अगर देखें तो ओवरऑल करंट अकाउंट डेफिसिट है, यानी टोटल एक्सपोर्ट्स जो हैं वो टोटल इंपोर्ट से कम है, टोटल इंपोर्ट से कम है। तो ये स्टेटमेंट क्या है भैया, बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो गया, डी, वन थ्री एंड फोर। WTI से क्या समझते हैं, ये आप लोगों को तो कराया था, क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल सबको मालूम है, WTI, ब्रेंट, अखबार खोलो सबसे ऊपर दिखेगा WTI क्या है, क्रूड ऑयल। तो नॉन फाइनेंशियल डेट से आप क्या समझते हैं? तो नॉन फाइनेंशियल डेट हुआ वो डेट जो कि आप अगर देखो तो फाइनेंशियल सेक्टर्स के द्वारा न इशू किए जा रहे हैं, यानी गवर्नमेंट के द्वारा, हाउस होल्ड्स के द्वारा, बिजनेसेस के द्वारा, वो लोन जो फाइनेंशियल सेक्टर के द्वारा ना इशू किए जा रहे हैं वो उधारी को क्या कहेंगे, नॉन फाइनेंशियल डेट। तो इसमें अगर आप देखो तो हाउसिंग लोन्स हैं, इसमें आप देखो तो जो क्रेडिट कार्ड पे लोन आपने लिए, वैसे ही गवर्नमेंट ने जो लोन लिए ट्रेजरी बिल्स के माध्यम से, वो सब क्या होते हैं, तो आप देखो नॉन फाइनेंशियल डेट में आता है। Treasury bills, credit card balances, home loans, ये सब के सब अगर आप देखो तो कवर्ड है। IAEA international atomic energy agency के सेफगार्ड्स में आप अगर देखो तो सम न्यूक्लियर रिएक्टर्स को रखा गया है, वो क्या है, तो इंडिया में IAEA सेफगार्ड्स में वही न्यूक्लियर रिएक्टर हैं जो कि इंपोर्टेड यूरेनियम यूज करते हैं, जो अपना डोमेस्टिक यूरेनियम यूज कर रहे हैं, वहां पर जाकर IAEA वाले कभी भी रेड नहीं कर सकते, कभी भी सरप्राइज विजिट नहीं कर सकते, वो बस वहीं पर कर सकते हैं जहां पे हमारे यहाँ इंपोर्टेड यूरेनियम आ रहा है। तो डोमेस्टिक रिएक्टर्स में आप नहीं कर सकते। तो IAEA में है, वहीं पर है जहां पर IAEA के सेफगार्ड्स वहीं पर हैं जो कि इंपोर्टेड यूरेनियम का इस्तेमाल करते हैं। मोस्ट ऑफ द ये रिएक्टर्स जो है ये सिविलियन पर्पस के लिए यूज हो रहे हैं और ये वाले नॉन सिविलियन पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए ट्रिम्स। ट्रिम्स की बात हो रही है, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स। तो इनसे क्या-क्या आप समझते हैं? तो सबसे पहले देखिए तो quantitative restrictions on the imports by foreign investors are prohibited. ठीक है, इसके बाद रोकते हैं आई गेस, कल फिर हम इसको कंटिन्यू करेंगे, कल इसको फिर हम कंटिन्यू करेंगे एंड इसके बाद आई गेस इसको यहीं पर रोकते हैं। कितना टाइम हो रहा है, साढ़े दस हो रहा है, तो कल इसको कंटिन्यू करेंगे। तो ट्रिम्स अगर आप देखें, ट्रिम्स अगर आप देखें तो क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस हैं on imports by foreign investors are prohibited. यानी कि क्या हुआ बेसिकली, ट्रिम्स क्या है, डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत आपके देश में जो इन्वेस्टर हैं उनको कैसे बचाया जाए, उनके इन्वेस्टमेंट को कैसे बचाया जाए, तो उसके लिए क्या प्रोविजन है, ट्रिम्स है, एक क्लॉज है जिसको साइन किया है सारे कंट्री ने। तो क्या किया है, आपके देश में अगर कोई इन्वेस्टर है तो उस पर आप रेस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते कि वो फॉरेन से क्या इंपोर्ट लाएगा क्या नहीं करेगा, इससे ज़्यादा सामान नहीं लाएगा, ऐसे रेस्ट्रिक्शंस आप नहीं लगा सकते। तो स्टेटमेंट वन क्या है, गलत है। फिर अगर आप देखें स्टेटमेंट थ्री, तो स्टेटमेंट थ्री कहती है ये रेगुलेशन ऑन फॉरेन इन्वेस्टमेंट से कंसर्न नहीं है। नहीं, आपको जैसा फॉरेन इन्वेस्टमेंट करवाना है करिए, लेकिन क्या कीजिए भैया, क्या कीजिए, तो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रहा है इसको इंश्योर करवाइए कि वो कुछ पर्टिकुलर पॉलिसीज हैं उसको फॉलो करे, उसको एडहेयर करे, कुछ रूल्स हैं उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, सो that उसके इन्वेस्टमेंट को आप अचानक से खा ना जाए या बर्बाद ना कर दें। स्टेटमेंट टू क्या कहती है, ये अप्लाई करते हैं investments both in of trade in goods and services. नहीं, ट्रिम्स अप्लाई करते हैं ओनली इन्वेस्टमेंट गुड्स वाले बिजनेस में ही, सर्विस सेक्टर को ये प्रोटेक्ट नहीं करती। तो तो ये सिर्फ गुड्स को ही कवर करती है, गुड्स को ही कवर करती है। तो ठीक है, यहीं पर रोकते हैं, यहीं पर रोकते हैं। आई गेस काफ़ी टाइम हो गया है एंड डेढ़ घंटा हो गया, तो यहीं पर रोकते हैं। कल इसको आगे कंटिन्यू करेंगे, कल इसे आगे कंटिन्यू करेंगे एंड सेम टाइम पे कल कंटिन्यू करते हैं नौ बजे। एंड तो आई गेस आप लोगों को कुछ समझ आया होगा पेपर, इसी के ऑनवर्ड्स हम कंटिन्यू करेंगे इसको, है ना। तो यहीं तक रोकते हैं, यहीं तक रोकते हैं एंड कल इसको कंटिन्यू करते हैं। So thank you so much for joining. I hope आप लोगों को काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई। यस यस यस, काफ़ी लंबा हो रहा है एंड मुझे दिख रहा है मेरा इंटरनेट जाने वाला है, कुछ गड़बड़ हो रही है, तो इसलिए मैं अभी आपको कह रहा हूँ। तो कल मिलते हैं। Thank you so much. जब भी Unacademy पर आए use the code KC10 and आपको मेरी हमेशा, अ, हमेशा अवेलेबल रहेगी मेंटरशिप, तो जब भी आए तो use the code KC10। तो thank you so much, thank you so much, thank you so much.